ये जो पहली घटना है, कुछ दिनों पहले जब मैं लाइव आया था तो मुझे मेरे एक भाई ने बताई थी। तो चलिए अब मैं इस घटना को अपनी तरफ से थोड़ा सा तैयार करके आप सभी को सुनाऊंगा और मुझे पूरी उम्मीद है आप सभी को सुनने में बहुत मज़ा आएगा। और अगर आपके साथ भी कुछ पैरानॉर्मल एक्टिविटी हुई है, आपके साथ भी कोई डरावना इंसिडेंट हुआ है, तो आप मुझे स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर बता सकते हैं। आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं और साथ ही साथ सपोर्ट भी कर सकते हैं। आप जितना मुझे सपोर्ट करेंगे मैं उतना ही अच्छा काम कर पाऊंगा। तो चलिए घटना की तरफ बढ़ते हैं। मेरा नाम साहिल है और आज मैं आप सभी को मेरी ज़िंदगी की सबसे डरावनी घटना के बारे में बताने वाला हूँ, जो मेरे साथ मेरे बचपन में घटी थी। ये घटना तकरीबन तब घटी थी जब मैं चौदह साल का था और उस वक्त मैं शहर में नहीं बल्कि गांव में रहा करता था। जब मैं गांव में रहा करता था तो मेरा जो मिजाज था वो बहुत ही ज़्यादा मस्ती मजाक वाला था। मैं इस दिन से रात तक सिर्फ मस्ती किया करता था। सुबह रेडी होता था और अपने दोस्तों के साथ मस्ती मजाक करता हुआ निकल पड़ता था। पूरे गांव में मैं खेलता रहता था और ऐसे ही मेरा जो दिन था वो कटता था। लेकिन मुझे इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि ऐसा ही एक दिन आएगा जब मैं मस्ती मजाक करते करते एक ऐसी गलती कर दूंगा जिसका मुझे काफ़ी बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ेगा। बात कुछ ऐसी है कि शाम का वक्त था और अंधेरा लगभग होने ही वाला था। मैं और मेरा दोस्त हम दोनों खेल रहे थे। खेलते खेलते मैं और मेरा दोस्त काफ़ी ज़्यादा थक गए थे, इसलिए मेरे दोस्त ने मुझसे कहा, अरे यार साहिल, मैं बहुत ही ज़्यादा थक गया हूँ, तो चलना यार अब घर चलते हैं। और उसके बाद मैंने अपने दोस्त से कहा, यार पागल हो गया है क्या, थोड़ी देर और खेलते हैं ना, बहुत मज़ा आ रहा है। मैं काफ़ी देर से खेल रहा था, लेकिन मुझे मज़ा ही इतना ज़्यादा आ रहा था कि मैं खुद को रोक नहीं पा रहा था और मैंने अपने दोस्त को मना लिया। उसके बाद मेरे दोस्त ने कहा, ठीक है भाई, तू कहता है तो खेलते हैं, लेकिन याद रखियो ज़्यादा देर तक नहीं, थोड़ी देर बाद हम घर चलेंगे। उसके बाद मैंने अपने दोस्त के सामने हाँ में सर हिलाया और हम खेलने लगे। हम दोनों पकड़म पकड़ाई खेल रहे थे। मैं भाग रहा था और मेरा दोस्त मुझे पकड़ रहा था। भागते भागते मैं बहुत ही ज़्यादा थक गया और मेरा दोस्त मुझे पकड़ने के लिए आ रहा था। अपने आप को बचाने के लिए मैं खेत के रास्ते होते हुए एक पेड़ के पास पहुंच गया और उसके बाद मेरा जो दोस्त था वो मुझे ढूंढते हुए आ रहा था और अपने दोस्त से बचने के लिए मैं एक पेड़ के ऊपर चढ़ गया।
वो पेड़ इतना ज़्यादा घना था कि उसके अंदर सूरज की किरणें भी ठीक से नहीं पहुंच पा रही थी, इसलिए मैं अच्छी तरह से उस पेड़ के अंदर छुप गया और मेरा जो दोस्त था वो सिर्फ अगल बगल देखता रहा, उसे मैं नज़र तक नहीं आया। और जब मैं उसे नज़र नहीं आया तो उसे लगा कि मैं किसी और डायरेक्शन में निकल गया हूँ, इसलिए वो मुझे ढूंढने के लिए दूसरे डायरेक्शन में चला गया और मैं उसे ऊपर से देख देख कर हंस रहा था। और मेरा दोस्त वहां से जैसे ही गया वैसे ही मैं नीचे उतरने ही वाला था, तभी अचानक से कुछ अजीब सी चीज़ मेरे कानों में आकर बोली,
बेहोश हो जाओ, बेहोश हो जाओ।
वो जो आवाज़ थी वो बहुत ही ज़्यादा डरावनी थी और उस आवाज़ को सुनकर न जाने मेरे दिमाग पर कैसा असर हुआ, मैं तुरंत बेहोश हो गया और मुझे कुछ भी पता नहीं चला कि आखिर हुआ क्या है। जब मेरी आंखें खुली तो मैंने देखा कि मैं उसी पेड़ में बैठा हुआ हूं और रात हो चुकी है। जब मैंने आसपास नज़रें घुमाई तो मैंने देखा कि बगल वाली एक टहनी पर एक औरत बैठी हुई है और उसने काली साड़ी पहनी हुई है और उसके चेहरे पर एक डरावनी सी मुस्कुराहट है। उसकी आंखों की वो जो पुतलियां होती हैं वो पूरी सफ़ेद थी और वो मुझे ही हंसते हुए देख रही थी। उसका चेहरा इतना ज़्यादा डरावना था कि मैं चिल्लाने लगा, लेकिन मेरे मुंह से आवाज़ नहीं निकल रही थी। मेरे माथे से पसीना एकदम झरने की तरह बहने लगा और वो जो औरत थी वो मुझे देखकर जोर जोर से हंसने लगी, जैसे उसे बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा हो। मैं अपने आप को उस पेड़ से निकालने की बहुत कोशिश कर रहा था, लेकिन चाह कर भी मैं कुछ नहीं कर पा रहा था। मैं अंदर ही अंदर रो रहा था, लेकिन मेरी आंखों से सिर्फ आंसू निकल रहे थे, मुंह से आवाज़ नहीं निकल रही थी। मैं बस चिल्लाना चाहता था, वहां से भागना चाहता था, लेकिन मैं बिल्कुल बेबस हो चुका था। तभी वो जो बूढ़ी औरत थी उसने मेरी तरफ बढ़ना शुरू कर दिया और वो जैसे जैसे मेरी तरफ बढ़ रही थी वैसे वैसे उसकी जो मुंडी थी वो एकदम गोल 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 घूम रही थी और उसे देखकर मेरे को तो एकदम हार्ट अटैक सा आ गया था। लेकिन तभी जैसे ऊपर वाले ने मेरी प्रार्थना सुन ली हो और मुझे वहां पर कुछ लोगों के आने की आवाज़ सुनाई दी। ढेर सारे लोग वहां पर आ रहे थे और तभी अचानक से मेरे दोस्त की आवाज़ आई, साहिल, साहिल कहाँ है तू? अंकल, अंकल मैंने साहिल को यहीं भागते हुए देखा था और उसके बाद वो कहाँ गया कुछ पता नहीं चल रहा। और उसके बाद कई सारे लोगों ने कहा, देखो आसपास यहीं होगा साहिल। और उसके बाद कई लोग इधर से उधर मुझे ढूंढने लगे और कुछ लोग उस पेड़ के पास आकर बैठ गए।
तभी मेरे पापा ने कहा, यार तुम मेरे बेटे को ढूँढने आए हो या बैठने आए हो? और उसके बाद उन दोनों आदमियों ने कहा, अरे आप ये कैसी बातें कर रहे हैं? आपके बेटे को हमने गाँव भर ढूंढ लिया, थोड़ा थक गए हैं, थोड़ा सा तो रहम करिए, हम बैठे हुए हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। और उसके बाद मैं उन दोनों अंकल को आवाज़ लगाना चाहता था, लेकिन चाहकर भी मैं आवाज़ नहीं निकाल पा रहा था। और वो जो बूढ़ी औरत थी, वो मुझे बस घूर रही थी। वो पेड़ था ही इतना ज़्यादा घना कि उसके अंदर अगर कोई ढंग से बैठ जाए तो बाहर से कोई देखकर बता ही नहीं सकता कि उस पेड़ के अंदर कोई छुपा हुआ है। धीरे धीरे मेरे आंखों से जो आंसू थे वो बहने लगे और आंसू की एक एक बूंद ज़मीन पर जाकर गिरने लगी। लेकिन मेरी खुशकिस्मती कहिए या ऊपर वाले का आशीर्वाद, कुछ बूंदें उन दोनों अंकल के ऊपर भी गिरी और एक अंकल ने कहा, अरे यार ये पानी कहाँ से गिर रहा है? ये पेड़ से आ रहा है क्या? और उसके बाद सभी लोग वहां पर इकट्ठा हुए। जैसे ही गांव वालों ने मुझे देखा तो हर कोई चौंक सा गया, हर कोई बहुत ही ज़्यादा घबरा गया। उसके बाद मुझे उस पेड़ से नीचे उतारा गया। मैं इतना ज़्यादा डर गया था कि मैं कुछ बोलने लायक बचा नहीं था और मैं बस आसपास लोगों को देख रहा था और रो रहा था। मेरे माता पिता भी बहुत ही ज़्यादा दुखी हो गए थे और वो रो रहे थे। उनके चेहरे पर घबराहट को साफ साफ देखा जा सकता था। और जब मैं घर आया तो मुझे काफ़ी वक्त लगा नॉर्मल होने में। कम से कम तीन चार दिन तक तो मैंने कुछ बोला नहीं। और तीन चार दिन वो जो थे वो मेरी ज़िंदगी के सबसे भयानक और डरावने दिन थे, क्योंकि रात के वक्त मैं जब भी सोता था तो मेरे सपने में वही औरत आकर मुझे डराती थी। मैं हमेशा अपने आप को उसी पेड़ के अंदर पाता था और वो बूढ़ी औरत उसी टहनी पर बैठकर मुझे घूर कर देखती थी और हंसती थी। जब मुझसे सहा नहीं गया तब मैंने ये सारी बात मेरे पापा को बताई और उसके बाद मेरे पापा कुछ लोगों को लेकर उसी पेड़ के पास पहुंचे और गांव वालों के सामने ही मेरे पापा ने उस पेड़ को काट दिया और उसके बाद वहां पर पूजा करी गई। और जब पूजा संपन्न हुई तब जाकर मुझे आराम मिला। लेकिन आज भी उस रास्ते पर जहां पर वो पेड़ था, मैं उस रास्ते की तरफ देखता नहीं हूं, क्योंकि मैं जब भी उस रास्ते की तरफ देखता हूं तो मुझे रात के वक्त वो बूढ़ी औरत नजर आती है और वो मुझे देखकर अपनी मुंडी को गोल गोल घुमाकर हंसती है और मुझे डराती है।
इस दूसरी घटना के बारे में मुझे बताया है आरोही ने, और इस घटना को भी मैंने अपनी तरफ से थोड़ा तैयार किया है और मुझे पूरी उम्मीद है आप सभी को सुनने में मज़ा आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। मेरा नाम आरोही है और ये घटना तब की है जब मैं अपने गांव घूमने के लिए गई हुई थी। उस वक्त मेरे पास कुछ करने के लिए था नहीं और मेरे कॉलेज भी थे, वो बंद थे, इसलिए मैंने अपने डैड से कहा, डैड बहुत दिन हो गए हैं हम गांव नहीं गए हैं, चलिए वहीं पर घूम कर आते हैं। और मेरे डैड ने कहा, ये तो काफ़ी अच्छा आइडिया है, तुम्हारे कॉलेजेस बंद है तो वहाँ पर चलकर थोड़ा एंजॉयमेंट भी हो जाएगा और अपने गांव की थोड़ी हवा भी मिल जाएगी। कोई बात नहीं, हम चलते हैं कुछ दिनों में। कुछ ही दिनों बाद मैं और मेरे डैड और बाकी की जो फैमिली थी वो गांव पहुंच गए और गांव में जैसे नॉर्मली रहते हैं हम सभी रहने लगे। मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था क्योंकि वहाँ की जो हवा है वो बहुत ही ज़्यादा प्योर है। जैसे ही हम गांव में एंटर करते हैं वैसे ही हवा जो है एकदम ताज़ी सी हो जाती है और उस ताज़ी हवा को जैसे ही हम अपने अंदर लेते हैं तो हमारे अंदर एक अलग सी एनर्जी आ जाती है। गांव में रहकर तो मुझे काफ़ी मज़ा आ रहा था और मुझे इस बात का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि मेरे साथ एक डरावनी घटना घटने वाली है। बात तकरीबन छः बजे की है और उस वक्त अंधेरा धीरे धीरे हो रहा था और तभी मुझे मेरी एक दोस्त की आवाज़ आई। उसने मुझे आवाज़ लगाते हुए कहा, आरोही, आरोही, बाहर आना। और उसके बाद मैंने भी अपना फ़ोन जो था वो साइड में रखा क्योंकि मैं फ़ोन चला रही थी और मैं बाहर निकली तो मेरी दोस्त ने मुझसे कहा, आरोही चलना खेत में चलते हैं, एक काम है, उसे निपटा कर वापस आते हैं, तो भी घूम लेगी और मुझे भी कंपनी मिल जाएगी। और उसके बाद जब मैंने ये सारी बातें सुनी तब मैंने सोचा कि चलो चलते हैं, वैसे भी अंधेरा होने में तो टाइम लगेगा, तब तक तो वापस आ ही जाएंगे। उसके बाद मैं उस सहेली के साथ निकल गई। उसका जो खेत था वो बहुत ही ज़्यादा दूर था और मुझे इस बात का बिल्कुल भी पता नहीं था। अगर मुझे पता होता तो मैं उसके साथ नहीं जाती, लेकिन क्या कर सकती थी, मुझे पता नहीं था, इसलिए मैं उसके साथ चल दी। जब मैं उसके खेत में पहुंची तब मैं बहुत ही ज़्यादा थक गई थी। मैंने अपनी सहेली से कहा, यार तेरी वजह से तो मैं बहुत ही ज़्यादा थक गई, तू एकदम पागल है, तुझे कम से कम बताना तो चाहिए था कि तेरा खेत इतना ज़्यादा दूर है और तेरे में दिमाग नहीं है। अगर तेरा खेत इतना ही दूर है तो सुबह चलती ना, सुबह कोई दिक्कत भी नहीं होती, अब देख कितना अंधेरा टाइप हो गया है। और उसके बाद मेरी सहेली ने कहा, अरे कोई बात नहीं, तुम चिंता मत कर, डर मत, मैं हूं तेरे साथ। और धीरे धीरे अंधेरा बढ़ता जा रहा था। सुबह सुबह जो खेत एकदम जन्नत की तरह लग रहे थे, वही खेत रात के वक्त एकदम हॉन्टेड पिक्चर की पूरी फीलिंग दे रहे थे। मैं बहुत ही ज़्यादा डरी हुई थी, ऊपर से तेज़ हवा भी चल रही थी। मैंने अपनी दोस्त से कहा, यार तू जल्दी कर, तुझे जो करना है, मैं बहुत ही ज़्यादा घबराई हुई हूँ।
मेरे दोस्त ने मुझसे कहा, ठीक है, थोड़ा शांति रख, अभी पूरा अंधेरा नहीं हुआ है, जब तक अंधेरा होगा हम निकल चलेंगे यहाँ से, समझी, घबरा मत, एक काम कर तो उस पेड़ के नीचे बैठ जा। उसके बाद जब मैंने ये बात सुनी तब मैं मैंने देखा वहाँ पर एक पेड़ था, वो बहुत ही ज़्यादा बड़ा था और घना भी था। तो मैं उस पेड़ के नीचे जाकर बैठ गई और वो जो मेरी सहेली थी उसने, उसके बाद मेरी जो सहेली थी उसने खेत में जो वेस्ट बचता है ना, वो जो फसल कटने के बाद जो होता है, उसे जला दिया। और मैंने अपनी दोस्त से कहा, अरे तू पागल है, ये काम दिन में किया जाता है, तू इतनी रात को कर रही है। और उसके बाद मेरी सहेली ने कहा, अरे पागल, तू घबरा क्यों रही है, हाँ चुपचाप बैठी रहे, अभी हम चलने ही वाले हैं, ठीक है। और उसके बाद जब तक आग नहीं बुझी तब तक मैं और मेरी सहेली वहीं पर बैठी रही। जैसे जैसे आग बुझ रही थी वैसे वैसे अंधेरा भी हो रहा था और मुझे मेरी सहेली पे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ रहा था। मेरा मन कर रहा था कि मैं अपनी सहेली से लड़ाई कर लूं, लेकिन जैसे तैसे मैंने अपना गुस्सा कंट्रोल किया हुआ था। तभी अचानक से कुछ ऐसा हुआ जिसके बारे में मैंने सोचा नहीं था। मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे मेरे कंधे पर किसी ने हाथ रखा है और जैसे ही मैंने बगल में देखा तो सच में मेरे कंधे पर एक हाथ था और वो जो हाथ था वो पूरा जला हुआ था। और ये देखकर मैं चिल्ला पड़ी और चिल्लाते हुए अपनी सहेली के पास भागी और मेरी सहेली ने कहा, क्या हुआ, क्या हुआ? और उसके बाद मैंने उसे बताया, अरे वहां पर वहां पर उस पेड़ के पास कुछ है, मतलब मैं बैठी हुई थी ना तो मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे कंधे पर किसी ने हाथ रखा और जब मैंने बगल में देखा तो सच में कोई जला हुआ हाथ मेरे कंधों पर था। और उसके बाद वो जो मेरी सहेली है उसने कहा, तू मुझे डरा रही है ना, हाँ, ताकि मैं जल्दी जल्दी यहां से चलूं, हाँ? अरे यार तू पागल हो गई है क्या, वैसे भी अंधेरा होने को आ गया है, अगर मुझे पता होता कि इतना अंधेरा हो जाएगा तो मैं तुझे नहीं लेकर आती और ना खुद आती, मुझे माफ कर दे लेकिन डरा मत। और उसके बाद मैंने अपनी दोस्त से कहा, अरे यार तू समझ नहीं रही है, मैं सच बोल रही हूँ, समझी, तू ही बता, इतना डरावना माहौल है, दूर दूर तक यहाँ कोई नजर नहीं आ रहा और मैं ऐसा डरावना मजाक क्यों करूंगी। और उसके बाद मेरी सहेली ने कहा, ठीक है बस आग बुझी गई है, चलते हैं। और तभी एक आवाज़ आई और वो आवाज़ एक आंटी की थी। उन्होंने हमसे चिल्लाते हुए कहा, ये सारे काम तुम्हें दिन में याद नहीं आते हैं, जब अंधेरा होने को आ गया है तब तुम ये काम करने आई हो, पता भी है अंधेरा होने के बाद क्या क्या होता है यहाँ पर, भूत प्रेत का साया है यहाँ पर, भाग जाओ यहाँ से जल्दी। उसके बाद मैं और मेरी दोस्त इतनी ज्यादा घबरा गए कि जैसे ही आग बुझी हम दोनों वहां से तुरंत भागते हुए निकलने लगे।
जब हम रोड पर पहुंच गए और हम वहां से अपने घर की ओर जा रहे थे, तभी हम उस पेड़ के बारे में बात कर रहे थे और बात करते करते मैंने और मेरी सहेली ने उस पेड़ की तरफ देखा तो जो कुछ भी हम दोनों ने देखा वो यकीन करने के लायक नहीं था। हमने देखा कि उस पेड़ के नीचे एक जला हुआ आदमी बैठा हुआ था और वो दिखने में बहुत ही ज़्यादा डरावना लग रहा था। और जैसे ही हम दोनों ने उसे देखा तो वो अचानक से कहीं गायब हो गया। इतना भयानक और डरावना नज़ारा देखने के बाद मुझे और मेरी दोस्त को तीन दिन तक बुखार रहा और हम दोनों की हालत जो थी वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गई। धीरे धीरे मैं और मेरी सहेली रिकवर तो हो गए, लेकिन मेरा जो भूत था गांव में घूमने जाने का वो पूरी तरह से उतर गया। और मैं जैसे ही नॉर्मल हुई वैसे ही मैंने अपने पापा से कहा, पापा यहाँ से चलो, यहाँ बहुत डरावनी चीज़ें हैं, मैं यहाँ नहीं रह सकती। और उसके बाद मेरे पापा ने मुझे समझाया बुझाया और आखिर में मैं मान भी गई। लेकिन जब कॉलेजेस ओपन हुए तब मुझे गांव छोड़कर शहर फिर से आना पड़ा। लेकिन आज भी मुझे वो रात याद है और वो जला हुआ आदमी कैसे उस पेड़ के नीचे बैठा हुआ था वो भी याद है। मैं ये सारी डरावनी चीज़ें भूलने की कोशिश तो करती हूँ, लेकिन मैं जितना भूलने की कोशिश करती हूँ वो यादें मुझे उतनी याद आती हैं और मुझे डराती हैं। ये जो घटना है, ये घटना मुझे मेरे एक दोस्त ने बताई थी जिसका नाम आशुतोष है और वो गांव में रहता है। तो चलिए अब इस घटना के बारे में मैं आप सभी को बताऊंगा उसी के पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, शुरू करते हैं। मेरा नाम आशुतोष है और आज मैं आप सभी को मेरी ज़िंदगी में घटी एक डरावनी घटना के बारे में बताने वाला हूँ। बात तकरीबन पाँच साल पहले की है और उस वक्त मेरे घर में काफ़ी खुशी का माहौल था, क्योंकि जो मेरी बड़ी बहन है उनकी शादी थी और उनकी शादी की तैयारियों में हर कोई लगा हुआ था, हर कोई अपनी अपनी जिम्मेदारियां निभा रहा था। मुझसे भी जितना हो रहा था मैं उतना कर रहा था। और तभी अचानक से मेरी एक चाची हैं, उन्होंने मुझे बुलाया। उन्होंने मुझसे कहा, बेटा ज़रा इधर आओ। और उसके बाद क्या था, मैं अभी एकदम सीना चौड़ा करके पहुंच गया घर के अंदर और मैंने पूछा, जी चाची कहिए क्या आज्ञा है? और उन्होंने कहा, नहीं बेटा कुछ नहीं, बस मैं अकेली बैठी हुई हूँ और यहाँ पर कोई है नहीं, मेरा मन नहीं लग रहा, तो आओ साथ में बैठ जाओ, थोड़ा काम भी करवा लो और हम दोनों बातें भी कर लेंगे। मैं चाची के पास जाकर बैठ गया और उन्होंने जैसे जैसे मुझे काम बताया मैं वैसे वैसे काम कर रहा था और हम दोनों काफ़ी इंजॉय भी कर रहे थे। जब सारा काम ख़त्म हो गया तब चाची ने कहा, चलो ठीक है, अब मैं तैयार हो जाती हूँ, रात को बारात आने वाली है और मुझे टाइम भी लगेगा। और मैंने कहा, ठीक है चाची आप तैयार हो जाइए, मैं भी चलता हूँ, मेरे को भी तैयार होना है।
मैं भी अपना बाहर आ गया। शाम का वक्त होने ही वाला था, हर कोई तैयार होने में लगा हुआ था। मैं भी अपना बढ़िया से हीरो बनकर रेडी हो गया और रात जो थी वो हो गई। बारात बस आने ही वाली थी और मैं भी एकदम हीरो बनकर बाहर रेडी था। तभी अचानक से मेरे जो चाचा थे उन्होंने कहा, आशुतोष बेटा ज़रा इधर आओ। और उसके बाद मैंने कहा, जी चाचा जी कहिए। और उन्होंने मुझसे कहा, अरे वो तुम्हारी जो चाची है ना वो कहीं नज़र नहीं आ रही, ज़रा देखो तो कहाँ पर है। और उसके बाद मैंने कहा, जी चाचा जी मैं अभी आता हूँ, वो अभी अंदर तैयार हो रही होंगी। और उसके बाद मैं जो था मैं सीधा घर के अंदर गया और मैंने दरवाज़ा जो था उसे खटखटाया। मैंने कहा, चाची चाची आप कहाँ पर हैं, क्या आप अंदर हैं? लेकिन कोई जवाब नहीं आया। और मैंने दो तीन बार दरवाज़ा खटखटाया लेकिन कोई जवाब जो था वो नहीं आया। और तभी अचानक से मुझे किसी के रोने की आवाज़ आई और वो आवाज़ और किसी की नहीं बल्कि मेरी चाची की थी। और जैसे ही मैंने मेरी चाची की रोने की आवाज़ सुनी तब तो मेरी जो हालत थी वो ख़राब सी ही हो गई। मेरी पैंट लगभग गीली हो गई थी और वो आवाज़ और कहीं से नहीं बल्कि छत पर से आ रही थी। और मैं ये सोचकर हैरान था कि आखिर मेरी जो चाची है वो इतनी रात को अंधेरे में छत पर बैठकर रो क्यों रही हैं। उसके बाद मैंने हिम्मत करी और धीरे धीरे करके छत की ओर जो सीढ़ियाँ जाती हैं उन्हें चढ़ना शुरू किया। और जो कुछ भी मैंने देखा वो बहुत ही ज़्यादा भयानक और डरावना था। मैंने देखा कि मेरी जो चाची थी वो पूरी बाल खोल कर छत के ऊपर बैठी हुई थी और छत के नीचे ऐसे घूर रही थी, जो कि बहुत ही ज़्यादा डरावना और भयानक था। मैं समझ गया था कि कुछ ना कुछ तो बहुत ही ज़्यादा गड़बड़ है, इसलिए मैंने कोई भी आवाज़ नहीं की और मैं अपने कदमों को पीछे लेने लगा। लेकिन जैसे ही मैंने अपना एक कदम पीछे रखा वैसे ही मेरी चाची ने मुझे ऐसे मुड़ कर देखा और उनका जो पूरा चेहरा था वो पूरा सफ़ेद पड़ा हुआ था और वो तुरंत एकदम मेरी तरफ दौड़ी और मैं इतना ज़्यादा घबरा गया कि मैं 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 सीधा नीचे धड़ाम से सीढ़ियों से गिरा। और तभी अचानक से बहुत तेज़ आवाज़ हुई मेरे गिरने की और मेरे जो चाचा थे और बाकी के जो लोग थे वो तुरंत अंदर आए और उन सभी ने मेरी चाची को उस हालत में देखा। चाची के लंबे लंबे बाल और वो सफ़ेद चेहरा और उनके चेहरे पर वो डरावनी मुस्कुराहट। मेरे चाचा ने कहा, ओए क्या हो गया तुझे, तू ठीक तो है? और तभी अचानक से मेरी चाची ने चाचा के ऊपर वार किया और उनकी गर्दन पर काट दिया। कई लोग मिलकर मेरी चाची को मेरे चाचा से दूर करने की कोशिश करने लगे, लेकिन हर कोई नाकामयाब हो रहा था।
तकरीबन 20-30 आदमियों ने जब मेरी चाची को मेरे चाचा से अलग किया, तब जाकर मेरी चाची जो थी वो शांत हुई और रोते रोते बेहोश हो गई। और जब वह बेहोश हुई तो वो ज़मीन पर धड़ाम से गिरने ही वाली थी, तभी लोगों ने संभाल लिया और वो उन्हें सीधा बेड पर लिटाने के लिए ले गए। जब उन्हें बेड पर लिटा दिया गया तब उनके चेहरे पर पानी डाला गया और थोड़ी देर बाद उन्हें होश आया। फिर उसके बाद मुझे पता चला कि उन चाची के ऊपर कोई भूत प्रेत का साया है और मुझे मेरी चाची से ही डर लगने लगा। आज का भी वक्त है, मैं कभी भी चाची के साथ अकेले तक बैठता तक नहीं हूँ, क्योंकि मुझे डर लगता है कहीं वो चीज़ें वापस शुरू हो गई तब पता नहीं मेरा क्या होगा। ये घटना ज़्यादा बड़ी नहीं थी, लेकिन इस घटना के दौरान बीता हुआ एक एक पल जो था वो एकदम कमर की हड्डियों को ठंडा कर देने वाला था। और जब वो मेरी तरफ दौड़ी थी वो पल तो मैं कभी मरते वक्त भी नहीं भूलूंगा। ही है। मेरा नाम अमन है और आज मैं आप सभी को मेरी ज़िंदगी की सबसे डरावनी रात के बारे में बताने वाला हूँ। उस रात मेरे साथ कुछ ऐसी घटना घटी थी जिसे देखने के बाद, जिसे महसूस करने के बाद मेरी हालत जो थी वो ख़राब हो गई थी और कई सालों तक मैं उस डरावनी रात को भुला तक नहीं पाया था। बात कुछ ऐसी है कि मैं गर्मी की छुट्टियों में गांव घूमने के लिए गया हुआ था और हमारे गांव में शुरू से ही नेटवर्क्स की बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम्स है, जिसके कारण घर में बैठे-बैठे कॉल पे बात नहीं होती। रात के वक्त तकरीबन 10 बजे मेरा फ़ोन बजा और जब मैंने फ़ोन उठाया तो फ़ोन मेरे दोस्त का था। बात जो थी वो साफ तरीके से नहीं हो पा रही थी नेटवर्क प्रॉब्लम्स की वजह से, इसलिए मैं सीढ़ियाँ चढ़ता हुआ मेरे जो गांव वाला घर है उसकी छत पर पहुंचा। तब जाकर आवाज़ जो थी वो साफ हुई और मैं अपने दोस्त से बातें करने लगा। धीरे धीरे बातें करते करते 5 मिनट बीत गए और तभी अचानक से मैंने ऐसा कुछ देखा जिसे देखने के बाद मेरे मुंह से आवाज़ निकलना बंद हो गया। मैंने देखा कि मेरे पड़ोस की छत पर एक औरत जो थी वो पूरे अपने बाल वाल खोल कर बैठी हुई थी और अपना सर गोल गोल घुमाई जा रही थी और उसे देखकर मेरी जो हालत थी वो एकदम ख़राब सी हो गई। मैंने वहाँ से भागने की कोशिश करी, लेकिन मेरे हाथ पैर मानो सुन्ने से पड़ गए और मैं अपने शरीर का कोई भी हिस्सा कंट्रोल नहीं कर पा रहा था। मैं वहाँ से भागने की बहुत कोशिश कर रहा था, मैं चिल्लाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन मैं कुछ भी नहीं कर पा रहा था।
तभी अचानक से उस औरत ने मुझे घूरना शुरू कर दिया और उसकी जो आंखें थी वो बहुत ही ज़्यादा डरावनी लग रही थी। वो मुझे देखते हुए धीरे धीरे छत के किनारे तक आ गई और मुझे इस बात का डर लग रहा था कि कहीं वो मेरे पास ना आ जाए। जब वो छत के किनारे पर आई तो वो मुझे देखकर हंसने लगी और उसकी हंसी सुनने के बाद में मैं बहुत ही ज़्यादा डर गया। तभी मैंने अचानक से चिल्लाया, मम्मी, पापा, प्लीज़ जल्दी से छत पर आओ। मैंने अपनी मम्मी पापा को चिल्लाकर आवाज़ लगा ही थी, तभी मेरी आंखों के सामने वो जो औरत थी वो छत से कूद गई और मेरी आंखों के सामने ही वो ज़मीन पर जाकर धड़ाम से गिरी और उसके शरीर के कई टुकड़े हो गए और ये देखकर मैं चीख पड़ा और बेहोश हो गया। जब मेरी आंखें खुली तो मैंने देखा कि मैं अपने कमरे में था और मेरे जो मॉम डैड थे वो मेरे पास में बैठे हुए थे। उन्होंने मुझसे पूछा कि क्या हुआ बेटा, तुमने क्या देखा ऐसा जो तुम चीख पड़े और बेहोश हो गए? उसके बाद मैंने उन्हें सारी बातें बताई और वो भी बहुत ही ज़्यादा डर गए और मुझे पता चला कि वो जो औरत है जिसे मैंने रात को उस छत से कूदते हुए देखा था, वो तीन साल पहले ही मर चुकी है। जब मैंने अपने गांव के दोस्तों से ये सारी बातें बताई तो उन्होंने मुझे सब कुछ बताया कि वो जो औरत थी उसके ऊपर किसी भूत प्रेत का साया था और वो भूत प्रेत जो थे वो बहुत ही ज़्यादा ताकतवर थे। उस औरत को बचाने की बहुत कोशिश करी गई, लेकिन एक रात जब शादी थी और हर कोई शादी में व्यस्त था, तब किसी का ध्यान उस औरत के ऊपर नहीं गया और रात के बारह बजे वो जो भूत था उसने उस औरत के शरीर पर कब्जा कर लिया और वो उस औरत को उस घर की छत पर लेकर गया और वहां से उसने उस औरत को कुदा दिया और उस औरत की काफ़ी दर्दनाक मौत हो गई। शादी के माहौल में मातम पसर गया और हर कोई अपना सर पकड़ के सिर्फ रोने लगा। मैं इतना ज़्यादा घबरा और डर गया था कि मेरे जो डैड थे उन्होंने उस घर को खाली कर दिया और हमारे पास एक खेत है, हमने वहीं पर एक नया घर बनवा लिया। तब से लेकर आज तक मैंने उस घर की तरफ देखा तक नहीं है, क्योंकि जब भी मैं उस घर को देखता हूँ तब तब मेरे दिमाग में उसी औरत का चेहरा आता है और वो चेहरा बहुत ही ज़्यादा डरावना और भयानक होता है।
मेरा नाम धीरज है और आज मैं आप सभी को मेरे साथ घटी एक डरावनी घटना के बारे में बताने वाला हूँ। और ये घटना मेरे साथ मेरे गांव में कुछ ही दिनों पहले घटी थी, जब मैं गांव में था। और बात कुछ ऐसी है कि मैं हमेशा से ही शहर में रहता हुआ आया हूँ। मेरी जो पूरी पढ़ाई है वो शहर में हुई है, जिसके कारण मैं गांव बहुत कम ही गया हूँ और इसी कारण से मुझे गांव में रहने की आदत नहीं है। तो बात कुछ ऐसी है, जब मैं अपने गांव में था तो रात के तकरीबन एक बजे हुए थे और मेरी पूरी फैमिली शहर में थी। मुझे कुछ ज़रूरी कारण की वजह से गांव आना पड़ा था, तो मैं अपने घर में सो रहा था। जैसा कि आप सभी जानते हैं, आज भी कई सारे ऐसे गांव हैं जहां पर 24 घंटे लाइट नहीं होती है और मेरे गांव में भी ऐसा ही कुछ है। हमारे गांव में भी 24 घंटे लाइट नहीं रहती है। तो बात तकरीबन रात के एक बजे की है, जब मैं अपने घर में सो रहा था और पूरे घर में लाइट नहीं थी, इसलिए मैंने इमरजेंसी लाइट जो होती है, जो बैटरी से चलती है, उन्हें जला रखा था और जैसे तैसे गर्मी में पसीने से भीग रहा था। तभी अचानक से मुझे हल्के होने की जो ज़रूरत थी वो महसूस हुई और उसके बाद मैंने सोचा कि चलो अब हल्का होकर आया जाए। उसके बाद क्या था, मैंने अपना स्मार्टफोन निकाला और उसकी फ्लैश लाइट को ऑन किया और अपनी छत की तरफ बढ़ने लगा, क्योंकि आप सभी को पता ही होगा कई घरों में टॉयलेट जो होता है वो छत पर बनाया जाता है और मेरे घर में भी ऐसा ही है। मेरा भी टॉयलेट छत पर बनाया हुआ है, इसलिए जब भी मुझे हल्का होना होता है तो मुझे छत पर जाना पड़ता है और इसलिए मैं फ्लैश लाइट की रोशनी में अपने छत पर पहुंचा। तो मैंने वहाँ का नज़ारा देखा तो बहुत ही ज़्यादा अंधेरा था और नज़ारा काफ़ी डरावना भी था। उसके बाद में अपने आप को हिम्मत देते हुए मैं सीधा टॉयलेट में घुस गया। अब डर तो मुझे लग ही रहा था, लेकिन अब मैं क्या कर सकता था। जैसे तैसे मैं हल्का हुआ और तभी अचानक से मेरे फ़ोन की जो फ्लैश लाइट थी वो बंद हो गई और मैंने जब फ्लैश लाइट वापस चालू करने की कोशिश करी तो मेरा जो फ़ोन था वो हैंग होने लगा और पूरे टॉयलेट में सिर्फ अंधेरा था। तभी अचानक से कुछ ऐसा हुआ जिसके बारे में मैंने कभी सोचा भी नहीं था। तभी मुझे पायलों की आवाज़ सुनाई देने लगी और वो जो आवाज़ थी वो ऐसा लग रहा था जैसे छत पर कोई चल रहा हो। मैं बार बार फ़ोन की फ्लैश लाइट को ऑन करने की कोशिश कर रहा था। मैं बहुत ही ज़्यादा घबराया हुआ था, लेकिन मेरा फ़ोन इतना ज़्यादा हैंग मार रहा था। मुझे स्मार्टफोन के हैंग होने से कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी। मुझे प्रॉब्लम हो रही थी तो वहाँ के माहौल से। मैं टॉयलेट में बंद था और मुझे अपने कमरे में वापस जाना था, लेकिन मुझे अंधेरे में कुछ नज़र ही नहीं आ रहा था। जब मैंने दरवाज़ा अचानक से खोला तब मुझे अगला कदम कहाँ रखना है ये भी नज़र नहीं आ रहा था। इतना ज़्यादा अंधेरा था और वो जो पायल की आवाज़ थी वो थोड़ी तेज़ होती गई और वो धीरे धीरे मेरे पास आने लगी।
और उसके बाद तभी अचानक से मेरे कानों में किसी ने कहा,
मुझे तुम्हारे शरीर पर हावी होने दो।
जब मैंने ये डरावनी और भयानक सी आवाज़ सुनी, तब मेरा जो पूरा शरीर था वो मानो पैरालाइज सा हो गया और मैं पूरे छत पर अकेले खड़ा था उस भयानक अंधेरे में। और मैं चाह कर भी ना ही चीख पा रहा था और ना ही अपने मुंह से कोई आवाज़ निकाल पा रहा था। मैं बस पैरालाइज्ड वहीं पर खड़ा था। उसके बाद मुझे सिर्फ एक ही रास्ता सूझा। मैंने अपनी आंखें बंद कर ली और मैं पूरा ऊपर से नीचे तक पसीने से भीग चुका था। मेरे जो पूरे बाल थे वो ऐसा लग रहा था जैसे मैं नहा कर आया हुआ हूँ। इतना ज़्यादा पसीना मेरे शरीर से बह चुका था। और उसके तभी अचानक से जब मैंने आंख बंद करी और ऊपर वाले का नाम लेना शुरू किया, तभी गांव में लाइट आ गई और चारों तरफ रोशनी हो गई। और जैसे ही छत पर रोशनी हुई वैसे ही सब कुछ नॉर्मल हो गया और मैं भागता हुआ सीधा नीचे पहुंचा। मैंने घर की जितनी भी लाइट्स थी सबको ऑन रखा क्योंकि मैं बहुत ही ज़्यादा डरा हुआ था। और उसके बाद मैंने अपने फ़ोन में हनुमान चालीसा को फुल वॉल्यूम पर बजा दिया। मुझे बुखार भी हो गया था। यह घटना कुछ ज़्यादा देर की नहीं थी, बल्कि कुछ ही मिनट्स की थी, लेकिन उस घटना के दौरान एक एक बीत रहा मिनट मेरे लिए किसी नर्क से कम नहीं था। मैं इतना ज़्यादा घबराया हुआ था कि बस मेरा दिल ही जानता है और बस मैं यही प्रार्थना करता हूँ कि ऐसी घटना मेरे साथ फिर कभी ना घटे, वरना क्या पता इस बार मैं हार्ट अटैक से मर जाऊं। मेरा नाम आरोही है और ये बात तब की है जब मैं अपने गांव वाले घर में सो रही थी। वैसे मैंने उस कमरे के बारे में बहुत सारी बातें सुनी थी, मेरे दोस्तों से और भी जो आसपास रहते थे उन सभी से। मैंने सुना था कि हमारा जो कमरा है वो आना उस घर का, उसके बगल में एक बगीचा है और उसी बगीचे में एक औरत की आत्मा घूमती है। और जब मैंने ये पहली बार सुना था तो हमेशा की तरह जब भी कोई इंसान ये चीज़ें पहली बार सुनता है तो उसे ये सारी चीज़ें अंधविश्वास और बकवास लगती हैं। तो मेरा भी रिएक्शन कुछ ऐसा ही था। मैंने जब ये सारी बातें सुनी तब मैंने भी यही सब कहा कि ये सब चीज़ें अंधविश्वास है और बकवास है और मैंने इन सब चीज़ों पर भरोसा नहीं किया। जब मैं सो रही थी तभी रात के बारह बजे मुझे ऐसा लगा जैसे मुझे कोई देख रहा है और मेरे पूरे कमरे में मेरे अलावा कोई भी नहीं था। पूरे कमरे में लाइट्स ऑफ थी और अंधेरा था।
जब मुझे ऐसा महसूस हुआ बार बार कि कोई मुझे देख रहा है, तब मैंने अपनी आंखें खोली। तो मैंने आसपास देखा तो पूरे कमरे में सिर्फ अंधेरा ही था। मैंने अपनी रूम्स की लाइट्स को ऑन कर लिया और सब कुछ नॉर्मल था। जब मैंने देखा कि सब कुछ नॉर्मल है तो मैंने फिर से लाइट्स ऑफ करी और उसके बाद मैं एक बार फिर से सो गई। लेकिन तभी अचानक से मुझे ऐसा लगा जैसे किसी ने मेरे पैर को टच किया और जब मुझे ऐसा महसूस हुआ तब तो मैं एकदम घबरा ही सी गई। मुझे लगा कि शायद कोई चोर वगैरह मेरे कमरे में घुस गया है और कहीं छुप कर बैठा है, इसलिए मैंने अपनी रूम्स की लाइट्स को ऑन किया और अपनी पूरी फैमिली को मैंने कमरे में बुला लिया। उसके बाद जब मैंने ये सारी बातें उन्हें बताई तब उन्होंने कहा, अरे तेरा वहम होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, समझी, फालतू में डर मत। लेकिन मैं बहुत ही ज़्यादा डरी हुई थी और जब उन सभी ने मुझे इतना डरा हुआ देखा तो उन्होंने पूरे कमरे की तलाशी ली। उन्होंने बाथरूम को अच्छे से चेक किया और उसके बाद उन्होंने अलमारी वगैरह बेड के नीचे अच्छी तरह से देखा तो कमरे में कोई भी नहीं था। उसके बाद उन्होंने मुझे समझाया और मैं समझ भी गई। मुझे ऐसा ही लग रहा था कि जो कुछ भी मुझे बताया गया है, मुझे बोला गया है, उन्हीं सब चीज़ों की वजह से मुझे ये सब महसूस हो रहा है। लेकिन थोड़ी देर बाद ही जब सब कमरे से चले गए और मैं फिर से लाइट्स ऑफ करके सोने लगी, तब अचानक से ही मुझे स्लीप पैरालिसिस महसूस हुआ। मैंने आंखें खोली तो मैंने देखा कि एक औरत जो थी वो मेरे बिस्तरे पर बैठी हुई थी और वो मुझे घूर रही थी। जब मैंने उस औरत को देखा तो मानो जैसे मेरी हालत जो थी वो पूरी खराब सी हो गई और मेरी जो जान थी वो हलक में अटक गई। मैं बिल्कुल कुछ बोल नहीं पा रही थी, जैसा कि स्लीप पैरालिसिस में होता है। मैं चिल्लाने की कोशिश कर रही थी, सबको कमरे में वापस बुलाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन मेरे मुंह से ज़रा सी भी आवाज़ नहीं निकल रही थी और सिर्फ वो जो औरत थी वो मुझे बैठे बैठे घूरे जा रही थी और तकरीबन दस मिनट तक वो औरत सिर्फ मुझे घूरती रही और उसके बाद उसने मुझसे सिर्फ एक ही बात कही,
मुझे मुक्ति दिलाओ, मुझे मुक्ति दिलाओ।
और जब मैंने ये सुना तब मेरी हालत जो थी वो और भी ज़्यादा ख़राब हो गई और उसने सिर्फ एक ही बात बोली कि मुझे मुक्ति दिलाओ और उसके बाद वो फिर से चुप हो गई और उसने मुझे दस मिनट तक फिर से घूरा और वो जो एक एक मिनट था वो मेरे लिए किसी एक साल से कम नहीं था। मैं काफ़ी देर तक सिर्फ घबराती रही और डरती रही। मेरे पूरे शरीर में मैं कुछ भी हलचल नहीं कर पा रही थी, सिर्फ मेरी आंखों से आंसू टपक रहे थे और काफ़ी देर तक ये सारा टॉर्चर झेलने के बाद सब कुछ नॉर्मल हो गया। मेरा पूरा शरीर जो था वो मेरे कंट्रोल में आ गया और उसके बाद मैंने ज़रा सा भी वक्त ज़ाया नहीं किया और मैंने अपना सामान उठाया और सीधा अपने मॉम डैड के कमरे में चली गई। मैं इतनी ज़्यादा डरी हुई थी कि मेरा जो पूरा शरीर था वो पूरा पसीने से भीग चुका था और जब मेरे मॉम डैड ने मुझे ऐसे घबराया हुआ देखा तो वो भी बहुत ही ज़्यादा डर गए। उन्होंने मुझे अपने कमरे में सोने की परमिशन दे दी और मैं तब जाकर चैन से सो पाई। पूरी रात मेरे जो मॉम डैड थे वो जाग कर मेरा ख्याल रखते रहे और तब जाकर मेरी जो हालत थी वो नॉर्मल हुई। उसके बाद मेरे मॉम डैड ने वो जो कमरा था उसमें एक हवन वगैरह और पूजा वगैरह करवाया, तब जाकर उस घर में सब कुछ नॉर्मल हुआ। लेकिन फिर भी कभी कभी मुझे याद आ जाता है कि आखिर वो कैसी मेरे बिस्तरे पर बैठी हुई थी और मुझे घूरते हुए कह रही थी।
मुझे मुक्ति दिला, मुझे मुक्ति दिला, मुझे मुक्ति दिला।
अशोक एक बीस साल का लड़का था, जिसे अपने गांव से बहुत ही ज़्यादा प्यार था। जब भी उसकी गर्मियों की छुट्टियां पड़ती तो वह अपने पेरेंट्स को लेकर अपने गांव आ जाता था और वहां पर एंजॉय करता था। उसे आए हुए कुछ ही दिन हुए थे और वो रात के वक्त अपने कज़न के साथ, जो कि गांव में ही रहता था, उसके साथ बैठकर खाना खा रहा था और उन दोनों के बीच बातचीत चल रही थी। अशोक के कज़न का नाम था चंदन और वो दोनों बैठकर खाना खा ही रहे थे। तभी बातों बातों में ही भूत प्रेत की बातें निकल गई और चंदन ने कहा, तुझे पता है बगल वाले घर में एक आंटी है ना, उनके ऊपर चुड़ैल का साया है और एक बार मैंने उन्हें ना रात के वक्त छत पर बैठे हुए देखा था और वो बहुत ही ज़्यादा डरावनी लग रही थी। मेरी तो हालत ही ख़राब हो गई थी। जब अशोक ने ये सब सुना तब अशोक ने कहा, कैसी बकवास बातें कर रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं होता, समझा तू? वो बैठी होंगी मतलब अपनी मर्जी से बैठी होंगी, ऐसा थोड़ी कि उनके ऊपर कोई भूत प्रेत है, ये सब अंधविश्वास होता है। और उसके बाद चंदन ने कहा, नहीं भाई, ये सब मेरी आंखों देखी बात है, समझा? ये भूत प्रेत सच में होता है। अगर किसी से भूत प्रेत चिपट जाए ना तब बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। तुझे पता है हमारे गांव के बाहर एक स्कूल है, तकरीबन पचास साल पुराना है। कहते हैं कि पचास साल पहले उस स्कूल में आग लग गई थी और कई सारे बच्चे और वहाँ पर पढ़ाने वाली टीचर मर गई थी, जिसके बाद वो जो जगह है वो हॉन्टेड बन गई और वहाँ पर आज भी बच्चों के रोने की आवाज़ सुनाई देती है और जो कोई भी रात के वक्त उस स्कूल के आसपास से भी गुजरता है तो उसे भूत प्रेत चिपट जाते हैं। और जब अशोक ने ये बात सुनी तब अशोक ने कहा, क्या सच में तू सच बोल रहा है?
सच में हमारे गांव के पास कोई ऐसी जगह है? और उसके बाद चंदन ने कहा, हाँ भाई, मैं सच कह रहा हूँ, मुझे झूठ बोलकर आखिर मिलेगा क्या? और उसके बाद अशोक ने कहा, तो क्या हम वहां पर जा सकते हैं? और उसके बाद चंदन ने कहा, क्या तेरा दिमाग खराब हो गया? तुझे अपनी जान से प्यार नहीं है? अगर कोई भयानक भूत प्रेत चिपट गया ना तो वो तेरी जान लेकर ही छोड़ेगा, समझा तू? इसलिए वहां जाने का जो ख्याल है ना, उसे अपने दिमाग से निकाल दे। और उसके बाद अशोक ने कहा, अरे मतलब रात में नहीं, दिन में तो जा सकते हैं ना? और उसके बाद चंदन ने कहा, दिन में? अरे यार दिन में तो हाँ जा सकते हैं, लेकिन कुछ गारंटी नहीं है, हो सकता है कुछ हो जाए। नहीं नहीं रहने दे, नहीं जाते। और उसके बाद अशोक ने कहा, एकदम कड़कती धूप में जाएंगे तो कौन सा कोई भूत प्रेत चिपटेगा, वैसे भी दिन के टाइम भूत प्रेत नहीं होते, समझे? चंदन बार बार अशोक को उस स्कूल के पास ले जाने से मना कर रहा था, लेकिन अशोक भी मानने वाला नहीं था। इधर उधर की बातें कर करके उसने चंदन को मना ही लिया। और फिर चंदन ने कहा, ठीक है, बारह बजे तू तैयार रही हो और घर में किसी को बताइयो मत कि हम उस स्कूल के आसपास भी गए थे, समझा? और उसके बाद चंदन ने कहा, हाँ हाँ ठीक है, बारह बजे हम दोनों चलेंगे। अगले दिन दोपहर बारह बजे वो दोनों तैयार होकर घर पर झूठ बोलकर निकले। उन्होंने घर पर कहा, माँ हम दोनों खेत में ऐसे ही घूमने के लिए जा रहे हैं, अभी थोड़ी देर में आ जाएंगे। और उसके बाद उनकी मॉम ने कहा, हाँ हाँ कोई बात नहीं, जाओ तुम और जल्दी आ जाना। चंदन अशोक को लेकर एक साइकिल पर बैठ गया और उसके बाद वो साइकिल चलाने लगा। साइकिल चलाते चलाते काफी देर हो गई और वो दोनों गांव से बाहर आ गए। जब वो गांव से बाहर आए तो वहां पर एक जंगल वाला रास्ता होकर जा रहा था और उसी रास्ते से होते हुए वो दोनों एक सुनसान जगह पर पहुंच गए, जहां पर सिर्फ जंगल था और बीच में एक खंडहर सा स्कूल बना हुआ था, जहां पर सिर्फ मकड़ी के जाले ही नजर आ रहे थे और धूल मिट्टी। जब अशोक ने उस स्कूल को देखा तो उसकी भी थोड़ी देर के लिए हालत खराब हो गई। अशोक ने कहा, यार ये तो बहुत ही ज्यादा डरावना दिखता है, देखकर लग रहा है कि हाँ यहां पर भूत प्रेत होंगे, लेकिन मैं डर क्यों रहा हूं, भूत प्रेत जैसा कुछ नहीं होता, चल और अंदर चलते हैं। और उसके बाद अशोक और चंदन उस स्कूल के आसपास घूमने लगे। वहां पर सिर्फ खंडहर था और कुछ भी नहीं। धूल मिट्टी मकड़ी के जाले, उन सभी को अपने रास्ते से हटाते हुए वो थोड़ा स्कूल के अंदर भी गए तो वहां पर उन्होंने कई सारी चीजें देखी। वहां पर बच्चे के कपड़े और जूते वगैरह थे और वो सब देखकर वो दोनों बहुत ही ज़्यादा डर गए, क्योंकि ठीक पचास साल पहले वहाँ कई सारे बच्चे मरे होंगे और उन्हीं बच्चों के ये जूते और चीज़ें होंगी। यही सब सोचकर अशोक और चंदन थोड़ा सा डरे थे और उसके बाद वो आसपास देखने लगे। पूरी दीवारें काली थी, जो साफ साफ गवाही दे रही थी कि आग कितनी ज़्यादा भयानक थी। चंदन के अंदर ज़्यादा हिम्मत नहीं थी, इसलिए दस मिनट में ही उसने जवाब दे दिया और उसने कहा, चल अब चल, यहाँ से चल, ज़्यादा देर रहना यहाँ पर ठीक नहीं है। और उसके बाद अशोक ने कहा हाँ हाँ ठीक है, चल अब चलते हैं। और उसके बाद वो दोनों वहाँ से निकल रहे थे, तभी चंदन ने कहा, कुछ भी हो जाए, पीछे मुड़कर मत देखियो, समझा? और उसके बाद अशोक ने कहा, क्यों भाई, पीछे मुड़कर क्यों नहीं देखना? जिसके जवाब में चंदन ने कहा, अरे बस, मत देखना तो मतलब मत देखना, वरना कुछ भी हो सकता है। ऐसी भूतिया जगहों पर कभी पीछे मुड़कर नहीं देखना चाहिए, वरना भूतिया जगहों पर जो भी आत्मा होती है, वो हमारे साथ चल देती है, इसलिए पीछे मुड़कर मत देखियो। वो दोनों वहाँ से निकल ही रहे थे, तभी अशोक ने एक आवाज़ सुनी। अशोक और चंदन वहाँ से जा ही रहे थे, तभी अचानक से अशोक को उस स्कूल से एक आवाज़ सुनाई दी और उस स्कूल में से उसके मोबाइल की रिंगटोन की आवाज़ सुनाई दे रही थी। इसका मतलब अशोक का जो फ़ोन था वो स्कूल में कहीं गिर गया था। अशोक बहुत ही ज़्यादा घबरा गया और उसने तुरंत पीछे मुड़कर देख लिया और उसके बाद चंदन ने चिल्लाते हुए कहा, अबे पागल, जब मैंने मना किया तुझे पीछे मुड़कर देखने से तो तूने क्यों देखा? उसके बाद अशोक ने कहा, अरे यार, मेरा फ़ोन अंदर रह गया है, देख अंदर रिंगटोन बज रही है, मैं भी अपना फ़ोन लेकर आता हूँ, बहुत महंगा है यार, तू जानता है ना मेरे घर वाले मुझे बहुत मारेंगे। और उसके बाद चंदन ने कहा, अरे पागल, कोई रिंगटोन की आवाज़ नहीं आई है, मैं भी तो तेरे साथ हूँ, मुझे तो कोई आवाज़ नहीं आई। उसके बाद अशोक ने कहा, नहीं यार, अभी आवाज़ आई है। और उसके बाद चंदन ने कहा, तो अपनी जेब चेक कर, तेरा फ़ोन देख कहाँ पर है। और उसके बाद जब अशोक ने अपना फ़ोन चेक किया तो उसका जो फ़ोन था वो उसकी जेब में ही था और ये देखकर उसकी जो हालत थी वो ख़राब हो गई। और चंदन ने कहा, अब बस, अब यहाँ पर एक सेकंड भी नहीं रुकना, मैंने तो पहले ही तुझे कहा था यहाँ पर आना सही नहीं है, लेकिन तेरी बातों में आकर मैं तुझे यहाँ ले आया और उसके बाद अब मुझे लग रहा है कि मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी, चल अब यहाँ से। और उसके बाद वो दोनों वहाँ से जा ही रहे थे, तभी अशोक को कानों में एक आवाज़ आई।
चलो, मैं भी तुम्हारे साथ आ रहा हूँ।
थोड़ी ही देर में वो दोनों घर पहुंच गए और घर पहुंचने के बाद से ही अशोक जो था वो बहुत ही ज़्यादा डरा हुआ था और उसे बहुत अजीब सा महसूस हो रहा था, जैसे उसके आसपास कोई है। उसका दिमाग बहुत ही ज़्यादा भारी हो गया था, उसे पसीना बहुत ही ज़्यादा आ रहा था। उसे देखकर ऐसा लग रहा था जैसे वो कहीं से दौड़ लगा कर आया हो, लेकिन सबने सोचा कि गर्मी है और गर्मी के कारण इतना पसीना आया है। और उसके बाद अशोक के पापा ने कहा, घूम लिया खेतों में, जा अब नहा कर आ जा, समझा? देख कितना ज़्यादा पसीने में भीग चुका है, नहा ले, फ्रेश हो जाएगा। उसके बाद अशोक ने हाँ में सर हिलाया और अशोक नहाने के लिए चला गया। जब वह बाथरूम में नहा रहा था, तभी उसे कानों में फिर से एक आवाज़ आई।
मैं आ गया, मैं आ गया, मैं आ गया।
और उसके बाद जब अशोक ने यह आवाज़ सुनी, तब वो आसपास देखने लगा। उसने सोचा कि ये सब सिर्फ़ उसका वहम है, वो बहुत ही ज़्यादा डरा हुआ है और उसके दिमाग में सिर्फ़ उस स्कूल के ख्याल आ रहे हैं, इसलिए उसे ये सब चीज़ें सुनाई दे रही है। उसने इन सारी चीज़ों को इग्नोर करने की कोशिश करी और वो नहा धोकर बाहर निकला, लेकिन उसके सर में फिर भी दर्द हो रहा था और उसे काफ़ी भारी भारी महसूस हो रहा था। जब वो नहाकर आया, उसके थोड़ी देर बाद ही वो फिर से पसीने में भीग गया और अशोक को इस बात का तो पता चल गया था कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। लेकिन उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वो ये सारी बातें कैसे किसी को बताए। अगर वो ये सारी बातें अपने पेरेंट्स को बताता तो उसके पेरेंट्स बहुत ही ज़्यादा गुस्सा करते और अपने पेरेंट्स के डर से वो ये सारी बातें उन्हें बता नहीं पा रहा था। इसलिए जो कुछ भी हो रहा था वो सब चीज़ें सहते जा रहा था। रात के वक्त जब पूरा परिवार मिलकर खाना खा रहा था, तभी अशोक की आँखों के सामने अंधेरा छा गया और वो उसी स्कूल में पहुँच गया जहाँ पर वो था और वहाँ पर उसने देखा कि एक आदमी जो कि पूरी तरह से जला हुआ है, वो उसके साथ खड़ा है और उसके चेहरे पर एक मुस्कुराहट है। उस मुस्कुराहट को देखकर अशोक ने चिल्ला दिया और वो जो जितने भी परिवार वाले थे जो खाना खा रहे थे, हर कोई डर गया। और तभी अचानक से अशोक ने चिल्लाना शुरू कर दिया और पागलों की तरह हंसना शुरू कर दिया। गाँव में चूल्हे पर खाना बन रहा था। तुरंत अशोक भागता हुआ उस चूल्हे के पास गया और उसने उस चूल्हे में से एक जलती हुई लकड़ी निकाली और वो सबको जलाने के लिए सबके पीछे भागने लगा। ये सब देख के पूरा परिवार एकदम चौंक सा गया कि आखिर अशोक को हो क्या गया है। सभी ने अशोक को पकड़ा और उसे एक चारपाई से बाँध दिया, लेकिन अशोक की जो हरकतें थी वो बहुत ही ज़्यादा डरावनी हो गई थी। वो बार बार हंस रहा था और सबको कुछ ही देर में समझ आ गया कि उसके ऊपर कोई ऊपरी ताकत ने हमला कर दिया है। वहाँ पर अशोक के दादा दादी भी मौजूद थे। वो आए और अशोक के दादा ने कहा, मैं समझ गया, ये उस स्कूल से होकर आ रहा है। इसने शायद झूठ बोला था कि ये खेत में घूमने के लिए जा रहा है। असल में चंदन और ये उस स्कूल में गए थे जो गांव के बाहर है और खंडहर पड़ा हुआ है। ये सब सुन के पूरा जो घर था वो चौंक गया और चंदन जो था वो रोने लगा। चंदन ने रोते हुए सारी बातों को एक्सेप्ट कर लिया और उसके बाद गांव के रीति रिवाजों के अनुसार अशोक का जो झाड़ फूक था उसे शुरू कर दिया गया। वो जो झाड़ फूक था वो काफ़ी देर तक चला और जब तक वो झाड़ फूक चला तब तक अशोक पागलों की तरह हंसता चिल्लाता रहा और हर कोई सिर्फ खौफ से डरता रहा। आखिर में एक घंटे बाद अशोक साकित आखिर में अशोक एक घंटे बाद जाकर शांत हुआ और वो बेहोश हो गया। जैसे ही वो बेहोश हुआ उसे डॉक्टर के पास ले गए, जहां पर डॉक्टर ने चेकअप वगैरह किया तो उसके शरीर में काफ़ी कमज़ोरी हो गई थी। डॉक्टर ने अशोक को ग्लूकोज की बोतल चढ़वाई और साथ ही साथ कुछ मेडिसिन्स भी दी और उसे घर भेज दिया। अशोक ठीक तो हो गया, लेकिन उसके साथ जो कुछ भी घटा था उसके बाद में उसके दिमाग पर काफ़ी गहरा असर पड़ा था और काफ़ी दिनों बाद वो उस असर से उभर पाया। और आज मैं आप सभी को एक जंगल में घटी डरावनी घटना के बारे में बताने वाला हूँ। और ये घटना घटी थी मेरे बड़े भैया के साथ, जिनका नाम है अमन जोत, और मैं उन्हें प्यार से अमन भैया कहकर बुलाता हूँ। वो अभी कनाडा में रहते हैं और ये घटना उनके साथ कनाडा के जंगल में ही घटी थी। तो चलिए अपने जो हेडफोन है उन्हें लगा लीजिए, क्योंकि अब मैं उस घटना के बारे में बताना शुरू कर रहा हूँ। मेरा नाम अमन जोत है और मैं कनाडा में रहता हूँ। मैं एक प्रोफेशनल रैपर और सिंगर हूँ और इन सब चीज़ों के अलावा भी मेरे काफ़ी ज़्यादा शौक़ हैं और उनमें से मेरा सबसे पसंदीदा शौक़ है वो है पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेशन का। जब भी मुझे फ्री वक्त मिलता है मैं कनाडा के जंगलों में अपने दोस्तों के साथ पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेशन के लिए निकल जाता हूँ और मुझे पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेशन करते हुए काफ़ी साल बीत चुके हैं। इन सालों के दौरान मैंने काफ़ी पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ होते हुए देखी हैं और काफ़ी चीज़ों को महसूस किया है, लेकिन मुझे मेरी लाइफ की सबसे खतरनाक पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेशन आज भी अच्छे से याद है। और उस इन्वेस्टिगेशन के दौरान मेरे साथ कुछ ऐसी घटनाएं घटी थी जिनके घटने के बाद मुझे ये बात तो अच्छी तरह से समझ आ गई थी कि ये जितनी भी पैरानॉर्मल चीज़ें होती हैं वो किसी भी इंसान की जान लेने के लिए किसी भी हद तक जा सकती हैं।
एक शाम मैं और मेरा दोस्त बैठे हुए थे और हमें एक सॉन्ग रिकॉर्ड करना था। मैं तुरंत अपनी माइक के पास गया और सॉन्ग रिकॉर्ड करने लगा। काफ़ी मेहनत के बाद हमारा जो सॉन्ग था वो अच्छे से रिकॉर्ड हो गया। उसके बाद सारा काम ख़त्म करके मैं और मेरा दोस्त रिलैक्स करने लगे। रिलैक्स करते हुए मैंने अपने दोस्त से कहा, यार काफ़ी वक्त हो गया है, हम दोनों पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेशन के लिए नहीं गए हैं, क्या कहता है, चलें? और उसके बाद मेरे दोस्त ने कहा, हाँ चल सकते हैं हम, हमारे पास कुछ दिनों का फ्री टाइम है, हमने सॉन्ग रिकॉर्ड कर ही लिया है तो हम चल सकते हैं, बता कब चलना है। उसके बाद मैंने अपने दोस्त से कहा, ठीक है भाई, मैं जो हमारे पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेशन के डिवाइसेस हैं उन्हें रेडी कर लेता हूँ, उसके बाद हम दोनों चलेंगे। उसके बाद मेरे दोस्त ने मुझसे पूछा, वो सब तो ठीक है, लेकिन ये तो बता हम इन्वेस्टिगेशन के लिए जाएंगे कहाँ पर? उसकी चिंता तू मत कर, सबसे पहले तो हम इंटरनेट पर रिसर्च करते हैं, इंटरनेट पर कोई ना कोई जगह मिल ही जाएगी, और नहीं तो हमारे इतने ज़्यादा कैनेडियन दोस्त हैं, उन सभी से पूछ लेंगे, उन्हें ज़रूर कोई जगह पता होगी। इंटरनेट पर रिसर्च करने के बाद हमें एक जंगल के बारे में पता चला जो हमारे घर से तकरीबन 10 किलोमीटर दूर था और वो जंगल बहुत ही ज़्यादा घना और डरावना था। जब हमने उस जंगल के बारे में पता लगाया तो तो उस जंगल की जो फ़ोटोज़ थी वो हमारी आंखों के सामने आ गई और उन फ़ोटोज़ को देखकर मेरा जो मन था वो बस सारे पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेशन के सामान को पैक करके उस जंगल के पास जाने का कर रहा था। उसके बाद मेरे दोस्त ने कहा, ये जंगल तो बहुत ही ज़्यादा डरावना लग रहा है और लोग देख इसके बारे में क्या-क्या लिख रहे हैं, कोई कह रहा है कि इसके अंदर कोई ईविल स्पिरिट है, क्या लगता है ऐसा सच में है? और उसके बाद मैंने अपने दोस्त से कहा, ये सब तो वहाँ जाकर पता ही चलेगा मेरे दोस्त। मैं उस जंगल में जाने के लिए बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हो रहा था और मेरे से बस रुका नहीं जा रहा था। मैं यही सोच रहा था कि जितनी जल्दी सुबह हो उतनी जल्दी मैं सारा सामान रेडी करूं और शाम को मैं अपने दोस्त के साथ उस जंगल की तरफ निकल पड़ूं। और काफ़ी इंतज़ार करने के बाद वो समय आ गया। सुबह हुई और उसके बाद मैंने जो सारा सामान था मेरा, जिसे मैंने काफ़ी समय से इस्तेमाल नहीं किया था, उसे बाहर निकाला और उसे अच्छे से साफ़ किया और शाम तक सारे सामान को रेडी कर लिया। और जब अंधेरा होने वाला था उस वक्त मैं और मेरा दोस्त उस जंगल के लिए रवाना हो गए। हमने अपनी कार को उस जंगल के बाहर रोक दिया और जब हमने उस जंगल को देखा तब हमें समझ आ गया कि लोग उस जंगल के बारे में इतनी डरावनी बातें क्यों कह रहे थे। हम दोनों अपनी कार से उतरे उस जंगल की तरफ देखने लगे और मेरे दोस्त ने कहा, अब लग रहा है हमें पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेशन का असली एक्सपीरियंस मिलेगा। और ये बात सुनकर मैं हंसने लगा और मैंने जितने भी डिवाइसेस थे उन्हें निकाल दिया और सभी डिवाइसेस को लेकर मैं और मेरा दोस्त उस जंगल के अंदर घुस गए। लेकिन जैसे ही हम दोनों ने उस जंगल के अंदर एक कदम रखा, वैसे ही जो हमारे पास जो गोस्ट सर्चिंग मशीन थी वो अचानक से आवाज़ करने लगी और वो इतनी तेज़ आवाज़ कर रही थी कि ऐसा लग रहा था कि वो बस फट जाएगी। आवाज़ करते करते वो जो मशीन थी वो इतनी ज़्यादा गर्म हो गई कि हमारे हाथ से छूट कर सीधा ज़मीन पर गिरी और थोड़ी ही देर में उस मशीन में आग लग गई। और ये देखकर हम दोनों ही बहुत ही ज़्यादा चौंक गए कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है। उसके बाद हमने सोचा कि शायद हमारी जो ये मशीनें हैं वही ख़राब होंगी, इसलिए हमने दूसरे डिवाइसेस को निकाल लिया और उन डिवाइसेस को लेकर हम जंगल के अंदर जाने लगे। जैसे जैसे अंधेरा बढ़ रहा था वैसे वैसे उस जंगल का जो डरावनापन था वो बाहर आ रहा था। शाम के मुकाबले वो जंगल कई गुना ज़्यादा डरावना हो चुका था। वहाँ पर एक एक कदम रखना काफ़ी हिम्मत की बात हो चुकी थी। हम दोनों दोस्त उस जंगल में इधर से उधर घूम रहे थे। तभी मेरे दोस्त ने कहा, यार अमन, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। ये जंगल इतना ज़्यादा डरावना है, लेकिन अभी तक कोई भूत हमें दिखाई क्यों नहीं दिया? और उसके बाद मैंने कहा, दिखाई देगा, जल्दी दिखाई देगा, क्योंकि ये जगह बहुत ही ज़्यादा डरावनी है। मुझे पक्का यकीन है, यहाँ पर हमें कुछ न कुछ ज़रूर नज़र आएगा। और तभी ऐसा ही हुआ। हमारा एक गोस्ट इंडिकेटर फिर से जलने लगा। उसकी जो लाइट थी वो ब्लिंक करने लगी और मेरे कान के पास से एक ठंडी सी हवा होती हुई गई और मुझे ऐसा लगा जैसे कोई फ्रिज का जो दरवाज़ा होता है उसे किसी ने खोल दिया हो और वो जो फ्रिज की हवा हो वो मेरे कानों से होते हुए गुजर गई हो। भाई, यहाँ कोई आसपास आत्मा है। अभी मेरे कान से एक हवा पास हुई और वो हवा बहुत ही ज़्यादा ठंडी थी और तभी अचानक से हम दोनों को ही न जाने क्यों ठंड सी लगने लगी और मेरे दोस्त ने कहा, यार सिर्फ मुझे ही लग रहा है या तुझे भी ठंड लग रही है? और उसके बाद मैंने कहा, नहीं यार, ठंड तो मुझे भी लग रही है, लेकिन अभी तक तो मौसम ठीक था, एकदम गर्म, लेकिन अचानक से क्या हुआ? उसके बाद मेरे दोस्त ने कहा, भाई मुझे लगता है कि अभी हमें यहाँ से चल लेना चाहिए, क्योंकि अब यहाँ के जो हालात हैं वो ख़राब होते जा रहे हैं। हमारे आसपास आत्मा है, इतना तो मुझे पक्का यकीन है।
तभी मैंने चिल्लाते हुए कहा, क्या कोई आत्मा यहाँ पर है? क्या कोई आत्मा हमसे कांटेक्ट करना चाहती है? क्या कोई आत्मा हमसे बात करना चाहती है तो हम तैयार हैं। मैं एक बार फिर से कहता हूँ, क्या कोई आत्मा मुझसे बात करना चाहती है? क्या कोई आत्मा मुझसे कांटेक्ट करना चाहती है? और उसके बाद में जो कुछ भी हुआ वो यकीन करने के लायक नहीं था। वहाँ पर एक बहुत विशालकाय पेड़ अपने आप ही हिलने लगा और उसके जो पत्ते थे वो अपने आप ही ज़मीन पर गिरने लगे और वो जो नज़ारा था वो बहुत ही ज़्यादा डरावना था। तभी मैंने एक बार फिर से चिल्लाते हुए कहा, देखो तुम जो कोई भी हो, हम यहाँ पर तुमसे दुश्मनी मोल लेने नहीं आए हैं। समझो इस बात को, हम सिर्फ तुमसे बात करना चाहते हैं। क्या तुम हमसे बात करना चाहते हो? और तभी अचानक से वो जो पेड़ था वो हिलना बंद हो गया और मैंने अपने दोस्त की तरफ देखा। मेरा जो दोस्त था वो एकदम बुत बनकर खड़ा हो चुका था। ऐसा लग रहा था जैसे उसके शरीर में जान बची ही नहीं थी। और तभी अचानक से हमारे पास जितने भी गोस्ट डिटेक्टर्स थे वो सभी बजने लगे और काफ़ी तेज़ी से बजने लगे। धीरे धीरे करके एक एक करके सारे जो गोस्ट डिटेक्टर्स थे हमारे पास वो फटने लगे और हम दोनों को काफ़ी चोट भी लगी। एक गोस्ट डिटेक्टर मेरे हाथ में भी था और वो इतना ज़्यादा गर्म हो गया था कि मैंने उसे ऐन मौके पर फेंक दिया, लेकिन मेरा हाथ उससे थोड़ा बहुत तो जल गया था। और जैसे ही मैंने उस गोस्ट डिटेक्टर को ज़मीन पर फेंका वैसे ही उसमें आग लग गई, जैसे शुरुआत के टाइम में दो गोस्ट डिटेक्टर्स पर लगी थी। मैं समझ गया था कि वहाँ पर जितनी भी आत्माएं हैं उन्हें हमारा आना बिल्कुल भी पसंद नहीं आया था। इसलिए मैंने अपने दोस्त से कहा, भाई जितना हमें करना था हमने कर लिया, चल निकलते हैं यहाँ से, जितना जल्दी हो सके यहाँ से निकलने में ही भलाई है, चल यहाँ से। और उसके बाद मैं वहाँ से जाने लगा, लेकिन तभी मैंने अपने दोस्त की तरफ देखा तो वो बिल्कुल हिल तक नहीं रहा था, वो एकदम सुन्न सा पड़ गया था। मैंने अपने दोस्त से कहा, भाई तेरे को सुनाई दे रहा है मैं क्या कह रहा हूँ? चल अब चलने का वक्त हो गया है, चल, वरना यहाँ कुछ भी हो सकता है, समझा? अभी ये कुछ भी नहीं कर रहे हैं, हो सकता है ये हम दोनों की जान ले ले, इसलिए चल यहाँ से। लेकिन मेरे दोस्त ने कोई जवाब नहीं दिया, वो बस बुत बनकर खड़ा रहा।
मैंने अपने दोस्त को होश में लाने की बहुत कोशिश करी, लेकिन मेरा दोस्त सिर्फ़ बुत बनकर खड़ा था और तभी अचानक से वो मुझे देखकर रोने लगा और वो बहुत तेज तेज से रो रहा था। उसकी आवाज़ काफ़ी भारी हो गई थी और ऐसा लग रहा था जैसे वो मेरा दोस्त है ही नहीं। उसके रोने की आवाज़ बहुत ही ज़्यादा डरावनी थी। और तभी मैंने अपने दोस्त से कहा, तुझे क्या हुआ है? तू ठीक तो है? तू ठीक तो है भाई? तुझे हो क्या गया है? और तभी अचानक से मेरे दोस्त ने मुझे धक्का दिया और वो एक बड़े से पेड़ के पास गया और वो अपना सर ज़ोर ज़ोर से उस पेड़ पर मारने लगा। और ये देखकर मेरी भी एक मिनट के लिए हालत बहुत ही ज़्यादा खराब हो गई। मैं अपने दोस्त को बार बार रोकने की कोशिश कर रहा था, लेकिन मेरा दोस्त बार बार मुझे धक्का दे देता था और अपना सर पहले से ज़्यादा ज़ोर से उस पेड़ पर मारता था। और एक वक्त ऐसा आया कि उसके सर से खून बहने लगा और उसका जो पूरा चेहरा था वो लाल खून से पूरा सन गया। और ये सब देखकर मेरी जो जान थी वो लगभग सूख गई थी। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आखिर मुझे क्या करना चाहिए। तभी अचानक से मेरा जो दोस्त था वो ज़मीन पर एकदम बेजान होकर गिरा और उसे देखकर मुझे ऐसा लगा कि मैंने अपने दोस्त को खो दिया है। लेकिन जब मैंने उसकी साँसें चलती हुई देखी, तब मेरी जान में जान आई। और तभी अचानक से मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई मेरे पास चलकर आ रहा हो। मुझे आवाज़ साफ़ साफ़ सुनाई दे रही थी कि कोई चलता हुआ मेरे पास आ रहा था, लेकिन मेरे पास ये सब चीज़ें महसूस करने का वक्त नहीं था। मैंने अपने दोस्त को उठाया और तभी अचानक से मैं आगे बढ़ने की कोशिश करने लगा तो कोई मैं आगे बढ़ने की कोशिश कर ही रहा था। तभी अचानक से मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई मेरे सामने आकर खड़ा हो गया हो, लेकिन मुझे कोई नज़र नहीं आ रहा था। मैंने फिर से आगे बढ़ने की कोशिश करी, लेकिन मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा था और तभी मुझे किसी की तेज तेज साँसें लेने की आवाज़ आने लगी। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे कोई मेरे सामने खड़ा होकर तेज तेज साँसें ले रहा था और मैं एकदम बुत बनकर, जैसे मेरा दोस्त बुत बना हुआ था, वैसे ही मैं भी बुत बनकर खड़ा हो गया। और तभी अचानक से मेरे कानों में एक आवाज़ आई।
अगर ज़िंदा रहना चाहते हो तो वापस कभी इस जंगल की तरफ़ मुड़कर भी मत देखना। समझे?
और तभी अचानक से वहां पर सूरज उगने लगा और धीरे धीरे हर तरफ उजाला हो गया। जैसे ही दिन हुआ वैसे ही मेरी जान में जान आई, लेकिन जो कुछ भी मैंने रात में देखा था उसे देखने के बाद मेरी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। मैंने अपने दोस्त को जैसे तैसे उठाकर कार तक पहुंचाया और उसे कार में बैठाकर मैं उसे हॉस्पिटल में ले गया, जहां पर उसका ट्रीटमेंट चला। वो तो हमारी खुशकिस्मती थी कि उसे कुछ ज़्यादा चोट नहीं लगी थी, थोड़ा बहुत सर पर चोट आई थी जो कि पट्टी की वजह से ठीक हो गई। अदिति और शौर्य दोनों एक दूसरे से बहुत ही ज़्यादा प्यार करते थे। उनका जो रिलेशनशिप था वो कई सालों पुराना था। उनका रिलेशन स्कूल में स्टार्ट हुआ था और कॉलेज लाइफ तक चला आ रहा था। उन्होंने स्कूल की मस्ती भी साथ में करी थी और कॉलेज लाइफ भी साथ में एंजॉय कर रहे थे। उनके कॉलेज में और भी दोस्त थे, जिसमें से सबसे खास थे स्नेहा और आदित्य। वो दोनों भी कपल्स थे। उन दोनों कपल्स की जो जोड़ी थी वो काफ़ी खूब जमती थी। एक रात की बात है, वो सभी पार्टी करके एक कार में बैठकर वापस आ रहे थे और रास्ते में एक डरावना सा जंगल जो था वो पड़ा। उस जंगल को देखकर आदित्य ने कहा, हे शौर्य, देख रहा है कितना डरावना जंगल है, क्या बोलता है, एक राउंड मारकर आए। और उसके बाद शौर्य ने कहा, क्या तेरा दिमाग खराब है, पागल हो गया है, मैं तो नहीं जाने वाला, समझा? देख तो सही कितना ज़्यादा डरावना है, ऐसा लग रहा है जैसे अभी बस एक कदम इस जंगल के अंदर रख देगा तो कोई भूत तुझे उठा कर ले जाएगा। और तभी आदित्य जो था वो हंसने लगा और उसने कहा, ए शौर्य, तू कितना डरपोक है, <laughs> मैंने तो सोचा भी नहीं था तू इतना ज़्यादा डरपोक निकलेगा। और उसके बाद शौर्य ने गुस्से में कहा, अरे भाई मैं नहीं हूँ डरपोक, बस मैं नहीं जाना चाहता, क्या पता कोई जंगली जानवर हो वो हमला कर दे, हाँ भूत प्रेत तो होते नहीं है। और उसके बाद आदित्य ने कहा, तो एक काम करते हैं, तू गाड़ी रोक, मज़ा आएगा। और तभी स्नेहा ने कहा, ओए आदित्य, पागल हो गए हो क्या, बीच जंगल में तुम ऐसे गाड़ी रुकवाओगे, कोई जंगली जानवर हमला कर देगा तो? अच्छा शौर्य तुम गाड़ी चलाओ, इसकी बात मत सुनो, ये तो पागल है। और उसके बाद आदित्य ने कहा, अरे यार मज़ा आएगा, देखो तो सही जंगल कितना ज़्यादा डरावना है, वैसे भी हम सबको एडवेंचर करने का तो बहुत ही ज़्यादा शौक है, क्यों ना एक एडवेंचर यहाँ पर भी हो जाए। क्या कहता है शौर्य, अगर तेरी फट ना रही हो तो कार को रोक दे। और उसके बाद शौर्य इतना ज़्यादा गुस्से में आ गया कि उसने कार को तुरंत रोक दिया और उसने कहा, हाँ भाई चल बाहर निकल, बाहर निकल। आदित्य भी बाहर निकला और शौर्य भी बाहर निकला। आदित्य और स्नेहा ने कहा, अरे यार क्या हो गया तुम्हें, तुम तो छोटी सी बात पे लड़ने बैठ गए, हाँ देखो कितना डरावना जंगल है, चुपचाप गाड़ी में बैठो, चलो यहाँ से। और उसके बाद आदित्य ने कहा, अरे रुक जाओ, थोड़ा सब्र करो, अगर इसमें इतनी हिम्मत आ ही गई है तो थोड़ा एंजॉय करते हैं ना। सुन मेरी बात शौर्य, एक काम करते हैं, एक शर्त लगाते हैं, एक छोटी सी चीज़ है जो हमें करनी पड़ेगी और जो नहीं कर पाएगा वो सबके सामने माफ़ी मांगेगा और साथ ही साथ पचास हजार रुपये भी देगा। बोल मंजूर है? और उसके बाद आदित्य ने कहा, शौर्य तुम्हें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, छोड़ो ये सब फालतू की बकवास है। और आदित्य तुम्हें हो क्या गया है? हाँ, इतने डरावने जंगल में तुम्हें ये सब करना है? अगर भगवान न करे किसी को कुछ हो गया तो कौन जिम्मेदार होगा, तुम? और उसके बाद आदित्य ने कहा, ओ कम ऑन अदिति, तुम भी इसकी तरह डरपोक बन रही हो। हाँ कुछ भी नहीं होगा, अरे मजा आएगा, समझा करो। अदिति ने बहुत समझाने की कोशिश करी, तभी शौर्य ने कहा, अदिति बस शांत हो जाओ, इसके पर कुछ ज्यादा ही निकल रहे हैं, क्यों ना इसकी बोलती बंद कर दी जाए। मैं इस जंगल में जा रहा हूँ और मेरा जो स्मार्टफोन है मैं उसमें सारी वीडियोस जो हैं वो बना कर लेकर आऊँगा। उसके बाद ये सबके सामने मुझसे माफ़ी मांगेगा और साथ ही साथ पचास हज़ार रुपये भी देगा। और उसके बाद आदित्य ने कहा, हाँ हाँ क्यों नहीं, जा भाई, देख रास्ता खुला हुआ है, सबसे पहले तू जा, उसके बाद मैं जाता हूँ। उसके बाद शौर्य ने कहा, ठीक है मैं जा रहा हूँ। अदिति ने कहा, पागल हो गए हो क्या? हाँ, एक स्टूपिड से चैलेंज के लिए तुम अपनी जान को खतरे में डाल रहे हो। एक बार उस जंगल को तो देखो, कितना ज्यादा भयानक और डरावना है, और तुम उस जंगल में जा रहे हो। नहीं, बिल्कुल भी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, तुम चलो चलो कार में बैठो। और उसके बाद शौर्य ने कहा, अगर तुम्हें मेरी इतनी ही चिंता है तो तुम भी साथ में चलो और देख लेना, कुछ नहीं होगा। उसके बाद अदिति ने कहा, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, एक तो ये आदित्य, मन तो करा इसका मैं मुंह तोड़ दूं, पता नहीं कहां से इसके दिमाग में ये खुरापात आता है। हाँ? शौर्य तुम चलो गाड़ी में बैठो। और उसके बाद शौर्य ने कहा, सॉरी अदिति, लेकिन मैं तुम्हारी बात नहीं मान सकता क्योंकि अब चैलेंज एक्सेप्ट हो गया है और मैं पीछे नहीं हट सकता। ये कहकर शौर्य जंगल में जाने लगा और उसके बाद अदिति ने रोकने की कोशिश करी तो शौर्य ने कहा, देखो अदिति तुम्हें मेरे साथ चलना है तो चलो, वरना यहीं खड़ी रहो। और उसके बाद अदिति ने शौर्य के पीछे दौड़ लगा दी और उसने आदित्य से कहा, तुम्हें जाते हुए अदिति ने आदित्य से कहा, तुम्हें तुम्हें देख लूंगी, समझे? और ये कहकर अदिति शौर्य के पीछे पीछे चल दी। वो दोनों उस जंगल के अंदर घुस गए और उसके बाद शौर्य ने कहा, एक काम करो अदिति, तुम अपना फ़ोन निकालो और मैं भी अपना फ़ोन निकालता हूँ, दोनों रिकॉर्ड करते हैं और यहाँ से चक्कर लगाते हुए वापस चलते हैं और उसके बाद उसे वीडियोस दिखाएंगे एज अ प्रूफ। और उसके बाद तो पचास हज़ार हमारे, और साथ ही साथ जब ये माफ़ी मांगेगा ना तब इसके जो सारे पर है ना वो कट जाएंगे। और उसके बाद अदिति ने कहा, देख लो शौर्य, तुम तुम गलत कर रहे हो। देखो तुझसे कितना भयानक जंगल है, अगर कुछ हो गया तो। और उसके बाद शौर्य ने कहा, देखो मैंने तुम्हें पहले भी कहा था, अगर तुम्हें डर लग रहा तो तुम्हें नहीं आना चाहिए, तुम अभी जा सकती हो। और उसके बाद अदिति ने कहा, नहीं मैं तुम्हें छोड़कर नहीं जाने वाली। उसके बाद शौर्य ने कहा, तो चलो मेरे पीछे पीछे। वो दोनों वीडियोस बनाते हुए आगे बढ़ रहे थे और वो जंगल सच में बहुत ही ज़्यादा भयानक था। उल्लू की आवाज़ें आ रही थी और अजीब अजीब जानवरों की गुर्राने की आवाज़ आ रही थी, जिसे सुनने के बाद अदिति और शौर्य थोड़ा सा घबरा गए थे। जैसे जैसे वो दोनों जंगल के अंदर घुसते जा रहे थे, वैसे वैसे जंगल और भी ज़्यादा घना होता जा रहा था और आगे बढ़ना मुश्किल होता जा रहा था। और एक ऐसा रास्ता आया जिसके अंदर घुसा जा ही नहीं जा सकता था, क्योंकि वहां पर ढेर सारे पेड़ थे और वहां किसी भी इंसान के घुसने की जगह नहीं थी। अदिति ने कहा, ये यहाँ तो हम नहीं जा सकते आगे, लगता है हमें यहीं से मुड़ना पड़ेगा। और उसके बाद शौर्य ने कहा, हम्म, यहाँ से कोई दूसरा रास्ता भी नज़र नहीं आ रहा, यहीं से मुड़ चलते हैं। और शौर्य भी ये कहकर मुड़ गया और अदिति भी मुड़ गई। तभी अचानक से पीछे से एक औरत के चिल्लाने की आवाज़ आई और जैसे ही उन दोनों ने पीछे मुड़कर देखा तो उन्होंने देखा कि एक औरत, उस औरत के शरीर पर आग लगी हुई थी और वो आग से जलते हुए, तड़पते हुए, भागती हुई उन दोनों की तरफ आई और वो दोनों अपनी जान बचाने के लिए वहां से भागना चाहते थे, लेकिन उनके हाथ पैर जो थे वो सुन्न पड़ गए थे। और तभी वो जो औरत थी जलती हुई, वो उन दोनों से टकराई और अचानक से ही गायब हो गई। ये देखकर अदिति और शौर्य जोर से चिल्लाए और उनके चिल्लाने से पूरा जो जंगल था वो गूंज गया। बाहर खड़े स्नेहा और आदित्य के पास भी ये आवाज़ गई और आवाज़ सुनकर वो भी घबरा गए। स्नेहा ने कहा, ये तुमने क्या किया आदित्य? हाँ, इतनी बकवास सी शर्त तुमने रखी क्यों? पता नहीं उनके साथ क्या हो गया, लग रहा है किसी जानवर ने उनके ऊपर हमला कर दिया। और उसके बाद आदित्य ने कहा, तुम बस चुप रहो, समझी? मेरे को भी डर लग रहा है, एक काम करते हैं, चलो अंदर चल के देखते हैं। और उसके बाद स्नेहा ने कहा, चुप, मैं नहीं जाने वाली, मुझे बहुत डर लग रहा है, अगर हमें भी कुछ हो गया तो। और उसके बाद आदित्य ने कहा, तो हम क्या करें, यहां से ऐसे ही चल दे? और उसके बाद स्नेहा ने कहा, तुम्हारा दिमाग खराब है, एक तो वो तुम्हारी वजह से इस जंगल के अंदर गए और अब उनके चिल्लाने की आवाज़ आई है तो तुम ऐसे ही चले जाओगे। और उसके बाद आदित्य ने कहा, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा स्नेहा, बाय, मैं यहाँ से जा रहा हूँ। और ये कहकर आदित्य जो था वो कार में बैठ गया और स्नेहा भी बहुत ही ज़्यादा डरी हुई थी और वो भी कार में बैठ गई। और वहीं दूसरी तरफ शौर्य और अदिति होश में आए। उन्होंने फिर से अपने शरीर पर काबू पाया और वो वहाँ से भागे। जैसे जैसे वो भाग रहे थे वैसे वैसे उनके कानों में एक औरत के रोने की आवाज़ आ रही थी और वो जो आवाज़ थी वो बहुत ही ज़्यादा डरावनी थी। ऐसा लग रहा था जैसे किसी औरत को तड़पाया जा रहा हो। शौर्य ने कहा, अदिति, क्या तुम्हें भी वो आवाज़ सुनाई दे रही है? और उसके बाद अदिति ने कहा, हाँ हाँ, मुझे भी सुनाई दे रही है, जितना जल्दी हो सके निकलते हैं यहाँ से। वो दोनों भाग भाग कर थक गए थे, लेकिन उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वो उस जंगल से बाहर निकल क्यों नहीं रहे। बिना रुके वो दोनों पाँच किलोमीटर तक भागे, लेकिन फिर भी जंगल से बाहर नहीं निकल पाए और उन्हें थोड़ी देर में ही समझ आ गया कि वो उस जंगल में भटक चुके हैं। अदिति इतनी ज़्यादा डर गई थी और घबरा गई थी, जिसके कारण उनके शरीर में कमजोरी हो गई थी और वो वहीं पर बेहोश होकर गिर गई। शौर्य ने तुरंत अदिति को अपनी गोद में उठाया और शौर्य ने कहा, अदिति, अदिति तुम ठीक तो हो? अदिति तुम तुम तो ठीक तो हो? होश में आओ, होश में आओ, अदिति, अदिति। बहुत बार कोशिश करने के बाद भी अदिति होश में नहीं आई। उसके बाद कोई रास्ता ना पाकर आखिर में शौर्य जो था वो अदिति को अपनी गोद में लेकर ही वहां से भागने लगा। तभी उसने एक भयानक और डरावना नजारा देखा। उसने जब पीछे मुड़कर देखा तो वो जो औरत थी जिसके पूरे शरीर में आग लगी हुई थी, वो जलती हुई औरत अदिति और शौर्य का भागते हुए पीछा कर रही थी और उसकी रफ्तार जो थी वो बहुत ही ज़्यादा तेज थी। उस जलती हुई औरत को अपने पास आता हुआ देख शौर्य की हालत जो थी वो खराब हो गई और उसने अदिति को अपनी पीठ पे बैठाया और उसके बाद उसने पूरी ताकत के साथ वहां से दौड़ लगा दी। तभी भागते भागते शौर्य का जो पैर था वो एक टहनी में फंस गया और वो सीधा जमीन पर अदिति को लेकर धड़ाम से गिरा और उसके पाँव में चोट लग गई। उसने उठने की कोशिश तो करी लेकिन वो उठ नहीं पाया और उतने में ही वो जो जलती हुई औरत थी जो भागते हुए उन दोनों का पीछा कर रही थी वो भागते हुए आई और उसने अदिति और शौर्य के ऊपर छलांग लगा दी और तभी अचानक से वो कहीं गायब हो गई। जैसे ही वो औरत गायब हुई वैसे ही शौर्य ने चैन की सांस ली और उसे ऐसा लगा कि वो औरत वहां से चली गई है। तभी अदिति पागलों की तरह हंसने लगी और शौर्य ने कहा, अदिति, अदिति क्या तुम ठीक हो? अदिति क्या तुम ठीक हो? क्या हो गया तुम्हें? तुम ऐसे हंस क्यों रही हो पागलों की तरह? और उसके बाद अदिति की जो आवाज़ थी वो एकदम मर्दों जैसी हो गई और वो पागलों की तरह हंसने लगी। तभी शौर्य ने कहा, अदिति तुम ठीक तो हो? क्या हुआ है तुम्हें? और तभी अचानक से अदिति ने शौर्य की गर्दन पर काट लिया और उसने इतनी बुरी तरह से काटा था कि शौर्य की गर्दन से खून बहने लगा।
जैसे तैसे करके शौर्य ने अदिति को अपने से दूर किया और उसके बाद वो लंगड़ाते हुए खड़ा हुआ। उसकी गर्दन पर चोट आई थी और खून बह रहा था और उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर उसे क्या करना चाहिए। उसने अपनी टी शर्ट उतारी और जहाँ से खून बह रहा था, वहाँ पर उसने अपनी टी शर्ट बाँध दी। और तभी अचानक से अदिति जो थी, वो वहाँ से भागने लगी। अदिति का पीछा करते करते शौर्य चिल्ला रहा था, अदिति अदिति तुम कहाँ जा रही हो? रोको रोको खुद को। तुम तुम खुद के कंट्रोल में नहीं हो अदिति, रोको खुद को। लेकिन अदिति ऐसे भाग रही थी जैसे उसे कुछ सुना ही नहीं दे रहा था। तभी अचानक से शौर्य को आदित्य और स्नेहा के चिल्लाने की आवाज़ सुनाई दी और वो जो आवाज़ थी वो बहुत ज़्यादा तेज थी, जैसे किसी ने आदित्य और स्नेहा को काफ़ी तड़पाया हो। अदिति इतनी तेज भाग रही थी और शौर्य लंगड़ाता हुआ उसका पीछा कर रहा था और देखते ही देखते अदिति कहीं गायब सी हो गई और शौर्य वहीं पर घुटनों के बल आ गया और रोने लगा और रोते रोते बेहोश हो गया। जब उसकी आँखें खुली तो उसने देखा कि अभी भी रात का समय है और वो उसी जंगल में पड़ा हुआ है। तुरंत वो लंगड़ाता हुआ फिर से खड़ा हुआ और अदिति की तलाश करने लगा। वो थोड़ा आगे बढ़ा ही था। तभी अदिति की आवाज़ आई, शौर्य शौर्य, कहाँ हो तुम? इधर आओ, देखो मैं यहाँ पर हूँ। और जैसे ही शौर्य ने अदिति की आवाज़ सुनी तो उसने कहा, अदिति, क्या तुम ठीक हो? मैं आ रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ, रुको दो मिनट। शौर्य लंगड़ाता हुआ भागता हुआ जिस डायरेक्शन से आवाज़ आई थी उसी डायरेक्शन में पहुँचा तो उसने देखा कि अदिति वहीं ज़मीन पर बैठी हुई थी और चारों तरफ़ सिर्फ़ झाड़ियाँ ही झाड़ियाँ थी और उसके हाथ में कुछ था। अदिति ने अपना मुँह भी छुपा रखा था। शौर्य ने कहा, अदिति, तुम यहाँ क्यों बैठी हो? अब तो तुम ठीक हो गई ना? चलो यहाँ से चलते हैं, मुझे बहुत डर लग रहा है, मुझे नहीं पता कि हम ज़िंदा बचेंगे या नहीं। निकलते हैं यहाँ से, तुरंत निकलते हैं। और उसके बाद अदिति ने कोई जवाब नहीं दिया और उसने कहा, अरे शौर्य, यहाँ पर आकर बैठो तो सही, देखो कुछ भी नहीं हुआ है, मैं तो बिल्कुल नॉर्मल हूँ। और शौर्य जो था वो रोते हुए अदिति के पास गया और उसने अदिति को गले से लगा लिया और जैसे ही उसने अदिति को गले से लगाया तो उसे काफी गीला गीला महसूस हुआ। और जब उसने अदिति और तभी उसने देखा कि अदिति के हाथ में एक खरगोश था और अदिति ने उसे पूरी तरह से फाड़ दिया था और उसके जो हाथ थे वो खरगोश के खून से रंगे हुए थे और उसके अंदर के जो पार्ट्स होते हैं उसे अदिति खा रही थी। इसलिए अदिति का जो मुंह था वो भी पूरा खून से लाल हो गया था। और जैसे ही शौर्य ने ये देखा तो उसका पूरा शरीर कांपने लगा। उसकी जो रीढ़ की हड्डी थी वो पूरी ठंडी हो गई और अदिति शौर्य को देखकर पागलों की तरह हंसने लगी। इस भयानक नज़ारे को देखकर शौर्य जो था वो वहीं बेहोश हो गया और जब उसकी आंखें खुली तो सुबह हो चुकी थी। बगल में अदिति भी बेहोश थी और अदिति को भी थोड़ी देर में होश आ गया। शौर्य को कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि आखिर वो अदिति से क्या कहे। उसे तो अदिति से डर लगने लगा था। अदिति को कुछ पता ही नहीं था कि आखिर रात में क्या हुआ, कैसे हुआ। और उसके बाद शौर्य ने डरते डरते सारी बातें बताई और अदिति भी एकदम घबरा सी गई। वो दोनों काफी मेहनत के बाद उस जंगल से बाहर निकले और उन्होंने जैसे ही मेन रोड पर देखा तो मेन रोड का नज़ारा देखकर उनकी हालत जो थी वो और भी ज़्यादा ख़राब हो गई। उन्होंने देखा कि आदित्य की लाश जो थी वो वहीं मेन रोड के बीचों बीच पड़ी हुई थी और उसका जो सर था वो बुरी तरह से कुचल दिया गया था और साथ ही साथ स्नेहा भी वहीं पर थी और वो आदित्य की लाश को खा रही थी। ये सब देखकर आदित्य और शौर्य और भी ज़्यादा घबरा गए और उन्होंने जोर से चिल्लाया और तभी स्नेहा ने अपने ही हाथों से अपनी ही आंखों को निकाल लिया और वो अपनी दोनों आंखें खाने लगी और हंसते हंसते स्नेहा की मौत हो गई।